हेलो दोस्तों, नमस्कार। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। मैं हूं चंद्रा और फिर से हाजिर हूं एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पाई का प्राइवेट की। जी हाँ, काफ़ी लोगों का प्राइवेट की खो गया है। अब उनका संशय है कि कैसे रिकवर होगा, हमारे टोकन से क्या होंगे, कैसे होगा, इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। देखिए, सबसे पहले हम इसका जो सेकंड वॉलेट है, पहले वॉलेट के बारे में तो सभी जानते हैं, हम बात कर लेते हैं सेकंड वॉलेट का। सेकंड वॉलेट पाई ब्राउज़र, ये जो वॉलेट है, इस वॉलेट में जो भी क्रेडेंशियल है, यानी पहले वाले में अगर मोबाइल से लॉगिन है तो ठीक है, फेसबुक से लॉगिन है तो भी ठीक है, उसी चीज़ से ये सेकंड वॉलेट भी लॉगिन होता है, ठीक है। उसके बाद लॉगिन हो जाने के बाद क्या होगा कि यहाँ केवाईसी हो जाती है, काफ़ी लोग कर लिए होंगे, लेकिन यहाँ पर दिक्कत है कि अब जिसका प्राइवेट की खो गया है उसको यहाँ पर वॉलेट में आके अगर चेक करेंगे तो ये बार-बार आपसे प्राइवेट की मांगेगा, लेकिन आपके पास प्राइवेट की नहीं है तो आपका अकाउंट लॉगिन नहीं होगा। समस्या यहाँ ख़त्म नहीं होती है, आपको दूसरे वॉलेट में जाना पड़ता है। यानी कि हम इसको मिनिमाइज कर लेते हैं या यूँ कहो कि उसको ऑफ कर लेते हैं, पहले वॉलेट में आते हैं। पहले वॉलेट में आपको चेक करना है, अगर आपका प्राइवेट की खो गया है और आप कंटिन्यू अभी भी माइनिंग कर रहे हैं तो कोई भी घबराने का बात नहीं है, ये सारे विड्रॉल हो जाएंगे। तो क्या-क्या स्टेप हैं, इसको कैसे फॉलो करना है, वीडियो को स्किप ना करें, पूरा वीडियो देखिएगा, समझ में आ जाएगा। देख सकते हैं ये मेरी माइनिंग है, कंटिन्यू चल रही है, अभी इसमें स्पीड भी काफ़ी ठीक ठाक है। तो आपको क्या करना है, आपकी माइनिंग जो भी पहला अकाउंट है, कोशिश करो पहला अकाउंट ही चलाओ। अगर आपका प्राइवेट की खो गया है तो भी पहला अकाउंट ही आप चलाओ, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा आपको बैलेंस मिलेंगे जो यहाँ पर माइनिंग होके रखा हुआ है, ठीक है। तो अगर आपका पासवर्ड वगैरह खो गया है उसको रिकवर करने की कोशिश करो, कहीं से अगर आपको मिल जाए, अ, मोबाइल से, फेसबुक से, जैसे भी लॉगिन हो जाए। चलिए हम बात करते हैं प्राइवेट की का। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो थ्री लाइन है इसको डैशबोर्ड लाइन बोलते हैं, इसको हम क्लिक कर लेते हैं। और आपको क्या करना है, mainnet option, Pi browser, utility, ये ऑप्शन है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, मेननेट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके अंदर जाएंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आप देखिएगा कि अगर, अ, कुछ दो लोग हैं प्राइवेट की जिनका खोया है, एक का केवाईसी हो गया है, एक का केवाईसी नहीं हुआ है, ठीक है। दोनों का इशू इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे। अगर जिनकी केवाईसी हो गई है उनका प्राइवेट की खो गया है तो क्या दिक्कत है, जिनकी केवाईसी ही नहीं हुई है, अभी तक कॉइन को थोड़ा भी अनलॉक नहीं कर पाए हैं, उनकी केवाईसी, उनकी प्राइवेट की खो गए तो उनका क्या सोल्यूशन है। क्लिक करोगे तो एक दूसरा ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, ये है जिसका नाम है mainnet checklist. Mainnet checklist में फ्रेंड्स देखिए, जिसका भी प्राइवेट की अकाउंट खोया है उनके पास वो दो तरह के यूज़र है, या तो इनकी केवाईसी हो चुकी है या तो इनकी केवाईसी नहीं हुई है। अब हम बात कर लेते हैं पहले जिनकी केवाईसी हो चुकी है उनका प्राइवेट की खो गया है। अगर आपकी केवाईसी हो गई है और आपने जब आप मैनेट चेकलिस्ट में ऑप्शन आते हैं, चेकलिस्ट में आएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, एक दो तीन, इसी तरीके से करके चार पांच ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो तीसरे ऑप्शन पे मेरा वॉलेट एड्रेस शो कर रहा है, यानी कि हमने इसको कहते हैं चेकलिस्ट में माइग्रेशन लगाना, कॉइन के विड्रॉल के लिए माइग्रेशन लगाना। ये तब होता है जब आपकी केवाईसी हो चुकी है। अब आप बात करते हैं, यहाँ पर टोटल आठ ऑप्शन हैं, तो सात ऑप्शन आपको क्लिक करने होते हैं यहाँ पर आके। जैसे पहले में यहाँ पर दिखाया गया है कि पाई को, पाई ब्राउज़र को इंस्टॉल करो, हो गया install. Create Pi wallet create भी कर लिया। अब तीसरे में क्या है, यहाँ पर आपका प्राइवेट की मांगेगा तीसरे में, जो कि आप डाल चुके हो और आपका प्राइवेट की अभी सेव नहीं है, खो गया या कहीं मोबाइल डिलीट हुआ, व्हाट्सएप डिलीट हुआ, वो मिस हो गया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जब आप आओगे तो आपका ये एड्रेस शो करेगा। चलिए एड्रेस शो कर रहा है, लेकिन अभी भी आपके पास ऑप्शन है, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, ऑप्शन है। यहाँ पर क्या दिखा रहा है, कमिट लॉकअप। चलो ये तो लॉकअप के लिए है, कोशिश करो कि आप लोग जिनका कम कॉइन है वो लोग लॉकअप करके माइनिंग इंक्रीज करें। चलिए ये जो पांचवा ऑप्शन है सबमिट केवाईसी, केवाईसी अगर आपकी हो गई है तो प्राइवेट के प्राइवेट की खो गया, उसके लिए क्या ऑप्शन है। यहाँ पर जो भी है छः सात ऑप्शन कंप्लीट करने के बाद आपको ये देखना है कि ये जो आठवां ऑप्शन आपका कंप्लीट, अगर ये ब्लैंक है, अगर ये ब्लैंक है तो इसका मतलब है कि आपका अभी कॉइन रिसीव नहीं हुआ है, या यूँ कहो कि ये जो सातवां ऑप्शन है साइन एक्नॉलेजमेंट, यहाँ पर अगर आप सातवें पर क्लिक करोगे, ये तभी क्लिक होता है जब आपका केवाईसी कंप्लीट हो चुका है। या एक बार चेक कर लेना कि सातवां हमारा केवाईसी इस तरीके से कुछ आएगा। इस स्क्रीन को हम पूरा स्क्रॉल नहीं करेंगे, नीचे आपका digital sign and private key में भी हो सकता है, ठीक है, प्राइवेट की नहीं होता, डिजिटल साइन होता है। तो यहाँ पर आपका कुछ शो करेगा। लेकिन अगर आपका केवाईसी करने के बाद अगर आपने प्राइवेट की यहाँ पर ला के तीसरे ऑप्शन में डाल दिए हो, ये तीसरे ऑप्शन में डाल दिया, आपका एड्रेस शो कर रहा है, उसके बाद आपका माइग्रेशन भी हो गया है और ये आठवां ऑटोमेटिकली कंप्लीट हो गया। इसका मतलब है कि जो आपका फर्स्ट वाला ये माइग्रेशन है, जो माइग्रेटेड बैलेंस शो करता है, वो प्राइवेट की पहले पे चला गया है और आपका खो चुका है, वो लॉगिन नहीं हो रहा। इसका मतलब है कि अब ये पहला वाला नहीं मिलेगा, लेकिन दूसरा मिल सकता है। यानी कि फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, जैसे मान लीजिए हमारा तेरह सौ चला गया पहले वाले पे, और कैसे पता होगा, कैसे पता होगा कि हमारा चला गया या नहीं गया है। यहाँ पर आप ऑप्शन देखोगे, ये सात और आठ अगर आपका ग्रीन हो चुका है, इसका मतलब है कि जो भी माइग्रेटेड वाला बैलेंस है, जो ट्रांसफरेबल बैलेंस दिखा रहा है, वो पहले वॉलेट पे जाएगा ही जाएगा और ये दस से पंद्रह बीस दिन का टाइम में चला जाता है। अगर ये आपका ग्रीन नहीं है, ये दोनों, ये दोनों ग्रीन नहीं है, तो इसका मतलब है कि आपका प्राइवेट की खो गया है तो कोई दिक्कत नहीं है, समस्या यही है। अगर ग्रीन हो गया है तो पहला जो माइग्रेशन बैलेंस है वो तो उसी पे जाएगा जो पहला चला गया है। लेकिन अब चाहते हो कि आपका दूसरा बार जब पाई विड्रॉल मिले तो उस पर ना जाए, तो क्या करना है आपको, यहाँ पर आना है तीसरे ऑप्शन पर। ये जो तीसरा ऑप्शन यहाँ पर है इसी को क्लिक कर लेना है, क्लिक करना है इसी को। अब यहाँ पर देखिए उन लोगों का बात हो गया जिनका केवाईसी कंप्लीट है, उन्होंने माइग्रेशन लगा दिया पहले वाले प्राइवेट की पर, यानी पहले वाले एड्रेस पर। अब क्या करना है कि इन लोगों का बात हो जाए जिन्होंने माइग्रेशन लगा दिया, तो अब इनका प्राइवेट खो, की खो गया और अब जो दूसरा विड्रॉल पाई का मिलेगा, पहला वाला तो उसी पे जाएगा, दूसरा वाला अब जो दूसरा वाला फिर से मिलेगा तो फिर उसी पे चला जाएगा। उसके पहले क्या करना है कि यहाँ पर तीसरे ऑप्शन पर आकर के क्लिक करोगे और यहाँ प्राइवेट की डालने के लिए आपके पास है नहीं, यहाँ पर आप नीचे देखिए, यहाँ पर आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर क्या है, क्रिएट न्यू पाई। जैसे इसको क्लिक करोगे आपको तुरंत एक प्राइवेट की फिर मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए, ध्यान से देखिए, ये तीसरे ऑप्शन पर चेकलिस्ट में तीसरे ऑप्शन पर जाकर क्लिक करना है अगर आपका प्राइवेट की खो गया है और माइग्रेशन भी आपने उसी पर लगा दिया है, या जिनका केवाईसी नहीं हुआ है, माइग्रेशन नहीं लगाया है, तो वो भी यहीं पर आके कर लेंगे, ठीक है। वो अभी हम दूसरा एक स्क्रीनशॉट आपको देने वाले हैं। तो यहाँ पर जैसे ही आप क्रिएट न्यू वॉलेट करोगे आपको तुरंत अकाउंट एक नया प्राइवेट की मिलेगा और एक नया प्राइवेट की मिलेगा। देन क्या करोगे, उसी प्राइवेट की ऑप्शन से उसको कॉपी करते ही नीचे रहेगा लॉगिन, तुरंत लॉगिन कर देना और उसी प्राइवेट की से लॉगिन भी कर देना है, ठीक है। लॉगिन करते ही आपको यहाँ पर क्या होगा, तुरंत लॉगिन करोगे तो यहाँ पर आपका ये जो चेकलिस्ट तीसरा ऑप्शन है, यहाँ पर जो चेकलिस्ट तीसरा ऑप्शन है, यहाँ पर आपका नए प्राइवेट की का एड्रेस शो करेगा, ठीक है। यानी कि आपका पुराना वाला ख़त्म, अब उससे नहीं मतलब है, नया वाला यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है, एड्रेस। अब क्या करना है, जिनकी केवाईसी हो गई है तो इसको सारा को कंप्लीट कर लेना है, लेकिन माइग्रेशन नहीं लगाए हैं तो आप इसको सात तक आपको कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। सात तक यहाँ पे सातवें में क्या होता है कि आ, साइन एक्नॉलेजमेंट को कंफर्म करना होता है, ठीक है। तो आप जिन लोगों ने प्राइवेट की खो गया है और उन्होंने सातवें तक कंप्लीट कर दिया, आठवां भी कंप्लीट नहीं हुआ है, तो वो लोग अभी भी अपना नया क्रिएट करके तुरंत इसमें कनेक्ट कर देंगे। यानी कि जैसे हमने बताया, जैसे आप नया क्रिएट करोगे ना तो ये आपका तीसरे में तुरंत नया एड्रेस आ जाएगा और तुरंत पाई एड्रेस को सेव कर लेना है, ठीक है।
उसके बाद कोई घबराने का बात नहीं है, आपका आठवां ऑटोमेटिक कंप्लीट होगा तो उसमें नए वाले पर चला जाएगा। और जिन लोगों का एक शिफ्ट इंस्टॉलमेंट मिल चुका है पुराने वाले पर और वो प्राइवेट की खो चुका है, अब क्या होगा कि दूसरा जो नया वाला मिलेगा, दूसरी दफ़ा आपको विड्रॉल मिलेगा। जैसे हमारे में भी सत्तर दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पर आप देख लीजिए, हमने एक बार विड्रॉल कर लिया तो यहाँ पर अभी भी सत्तर दिख रहा है। अभी सत्तर हम विड्रॉल लगाएंगे तो यहाँ पर जितने लोगों की केवाईसी हुई है करीब दो तीन हज़ार कॉइन वहाँ से भी हमको मिल जाएंगे, ठीक है। ये जो आपको दिख रहा है बहुत सारा कॉइन, ये भी मिल जाएगा। तो कहने का मतलब यही है कि यहाँ पर आपका जो चेकलिस्ट है, यहाँ पर आप तीसरे ऑप्शन में आकर के आप अपना विड्रॉल एड्रेस को, प्राइवेट की को चेंज कर देना है, ठीक है। चेंज करेंगे, अगर दोनों स्थितियों में चेंज करना है, जिन लोगों ने अभी तक केवाईसी नहीं किया है उनको भी चेंज कर लेना है, और जिन लोगों ने माइग्रेशन लगा दिया है, भाई प्राइवेट की खो गया है, तो दोनों ऑप्शन में चेंज ही करना पड़ेगा, क्योंकि जिन लोगों ने एक शिफ्ट ले लिया उनका पुराने पे चला गया, दूसरा शिफ्ट बचा लेंगे, पहला वाला तो नहीं बचेगा क्योंकि वो तो चला गया, दूसरा शिफ्ट जो मिलने वाला है अभी हम लोगों को सभी को वो बच जाएगा। या फिर जिन लोगों ने अभी एक बार भी केवाईसी नहीं हुई है या माइग्रेशन नहीं किया है तो उनका तो पूरा का पूरा इसी पर आ जाएगा। जब दूसरी बार, जो दूसरी बार यहाँ पर एड्रेस प्राइवेट की नया वाला जनरेट करेंगे और यहाँ पर नया एड्रेस आ गया, देखिए दूसरी बार आपको प्राइवेट की कम से कम चार जगह सेव करके रखिए, पांच जगह रखिए या डायरी में नोट करके रखिए। तो क्या होगा कि आपका तो नए यूज़र हो, केवाईसी अभी अभी हाल ही में किए हो या नहीं किए हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। जब तक आपका ये सात ऑप्शन, ये आठ ऑप्शन कंप्लीट नहीं हुआ है तब तक आप कितनी भी बार, कितनी भी बार आप प्राइवेट की नया जनरेट करके लगा सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर आके एक्सेप्ट कर सकते हो एक्नॉलेजमेंट को। और अगर जिन लोगों का खोया है, पुराना एक शिफ्ट तो चला गया खोया हुआ, तो अब नया वाला दूसरा जो जाने वाला है उसको नया बचा लेंगे, वो पाई विड्रॉल मिल जाएगा, ताकि आप लोग नया इसमें डाल लीजिए, प्राइवेट की को नया कनेक्ट कर दीजिए। तो कहने का मतलब है कि दोनों सिचुएशन में, चाहे आपकी अभी एक बार भी विड्रॉल नहीं मिला है तब भी प्राइवेट की खो गया है, और चाहे आपका एक विड्रॉल मिल गया अभी बाद में फिर से मिलने वाला है, इसकी अभी डेट नहीं आई है, जिनका एक बार विड्रॉल मिल गया और दूसरा बार मिलना है अभी इसको डेट नहीं आई है, काफ़ी लोग पूछते हैं। तो दोनों स्थितियों में आपको क्या करना है, जो केवाईसी वाले यूज़र हैं जिनको विड्रॉल मिला है या जिनको विड्रॉल नहीं मिला है, जिनका केवाईसी नहीं हुआ है, या काफ़ी लोगों को केवाईसी हो गया उनका अभी तक माइग्रेशन नहीं हुआ है, प्राइवेट की खो गया, तो भी आप आके यहाँ पर तीसरे ऑप्शन को क्लिक करके यहाँ पर नया प्राइवेट की जनरेट कर लेंगे। जनरेट करके तुरंत लॉगिन करेंगे, तुरंत यहाँ नया एड्रेस आ जाएगा। लेकिन जैसे ही जनरेट करेंगे, कोशिश करना स्क्रीनशॉट भी लेना, कॉपी भी मारना, पेन डायरी से नोट भी कर लेना, सब कुछ कर लेना, ताकि नए यूज़र का तो सारा नए वाले पे आ ही जाएगा, पुराने से कोई मतलब नहीं है क्योंकि अभी आपका विड्रॉल नहीं हुआ है। और जो पुराने वाले हैं उनका एक विड्रॉल चला गया प्राइवेट की पुराने वाले पर, तो उन लोगों का क्या होगा कि अब नया जो सेकंड विड्रॉल या थर्ड विड्रॉल जो भी पार्टी में मिलेगा वो सब नए वाले पर आ जाएगा।
दोस्तों जैसा कि ये नया अकाउंट है और यहाँ पर देख सकते हो 444 कॉइन शो कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आप देख सकते हो ट्रांसफरेबल में 48 कॉइन दिख रहा है। लेकिन अगर इसका प्राइवेट की खो गया है, अभी इस के इस प्रोफाइल की केवाईसी नहीं हुई है और इसका प्राइवेट की खो गया है। यहाँ पर हम आएंगे चेकलिस्ट ऑप्शन में, चेकलिस्ट ऑप्शन में आएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको वही देखने को मिलेगा तीसरा ऑप्शन। यहाँ पर देख सकते हो ये तीसरा ऑप्शन है और यहाँ पर देख, देखते हो जैसे मैंने कहा कि सातवां आठवां अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, तो जब तक ये कंप्लीट नहीं हुआ है तब तक हम कितनी बार भी अपना प्राइवेट की बदल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर जैसे हम क्लिक करेंगे हमारे से फिर से एक फिर से एक प्राइवेट की मांग रहा है, ठीक है। यानी कि अगर आप पुराना वाला भूल गए हो तो यहाँ पर आप आ करके नया तुरंत बना सकते हो, ठीक है। क्रिएट न्यू अकाउंट, यहाँ से नया बनाओगे, जैसे बनाओगे इसको सेव कर लेना और तुरंत सेव करके लॉगिन करोगे। लॉगिन करते ही क्या होगा कि आपका जो ये तीसरा ऑप्शन है, तीसरा जो आपका ऑप्शन है यहाँ पर, तीसरा जो ऑप्शन है यहाँ पर, यहाँ पर जो नया वाला अभी अभी लेटेस्ट में प्राइवेट की सेव की है उसी का एड्रेस यहाँ पर आ जाएगा और उसी प्राइवेट की को, उसी प्राइवेट की को ले जा करके आप इस पाई ब्राउज़र में आप चेक भी कर लेना। चेक कैसे करोगे हम यहाँ पर आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर खुलते ही आपको क्या करना है, उसी प्राइवेट की को सबमिट कर देना।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख रहे हैं एक एड्रेस जो दिख रहा है यहाँ पर लास्ट में पीसीसी है। तो इस एड्रेस को कम्प्लीटली चेक करने के बाद आपको पहले एप्लीकेशन में चले जाना है, फर्स्ट एप्लीकेशन में। वहाँ पर यहाँ पर आप आप करके देखते हो तो यहाँ जो तीसरे ऑप्शन में आपका एड्रेस है यहाँ पर भी यही सेम एड्रेस है, पीसीसी लास्ट में है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से दोनों जगह पर एड्रेस वेरीफाई करने के बाद आप कंफर्म हो जाना कि अब आपका विड्रॉल इसी पर आएगा, हमेशा आता रहेगा। तो उम्मीद है फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया होगा और चैनल पर बने रहिए, सब्सक्राइब भी कर लीजिए, telegram को मस्ट ज्वाइन करके रखिए। मिलते हैं एक नई वीडियो।